आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jagged Array in Java. तो जावा में जैग्ड एरे क्या होता है या हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये भी देखेंगे हम जैग्ड एरे होता क्या है और इसके बेनिफिट क्या है, क्या फायदे हैं। तो देखो नॉर्मल नॉर्मली जब आप एरे बनाते हो तो एरे क्या होता है, एक तो वन डायमेंशनल एरे होता है, एक टू डायमेंशनल होता है, एक मल्टी डायमेंशनल एरे होता है। तो मैं एग्जांपल लेता हूं कि जब मैंने एक टू डायमेंशनल एरे को मैं डिक्लेयर करता हूं तो कुछ ऐसे डिक्लेयर करता हूं, int A R R new int two two two. तो ये क्या करेगा, ये जैसे ही लाइन आपकी रन होगी, अगर मैं इस प्रोग्राम को रन करूं तो मेमोरी में क्या होगा मैं दिखाता हूं। तो मेमोरी दिखाने के लिए ये मैं एक रेक्टेंगल ले लेता हूं और इस रेक्टेंगल को आप मेमोरी मान लो। और होता क्या है कि जैसे ही ये प्रोग्राम आपका रन होगा तो ये आपको मेमोरी एलोकेट करेगा इंटीजर के लिए कुछ ऐसे। कैसे एलोकेट करेगा, ये बनाएगा दो रो, एक रो इसमें पहली रो बनाएगा, इसमें दो कॉलम बनाएगा। तो पहली रो बनी, इसमें ये दो कॉलम बने, एक पहला कॉलम। ऐसे ही एक और रो बनाएगा और इसमें भी कितने बनाएगा, दो कॉलम बनाएगा। ठीक है, तो एक, एक तरह से देखा जाए तो आपका ये वाला जो कॉन्सेप्ट है इसको मैं दिखा भी देता हूँ, यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इसको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम कर रहा है। तो जैसे ही आपकी एग्जीक्यूट होगी, ये लाइन आपकी जैसे ही एग्जीक्यूट होगी तो एक्चुअली देखा जाए इन शॉर्ट ये आपकी दो रो बनाएगा। तो ये आपकी पहली रो जिसको इंडेक्स जीरो से हम बोलते हैं और ये आपकी दूसरी रो। ऐसे ही आपके दो कॉलम बने, ये आपका पहला कॉलम बना जीरो और ये बना। तो इसने कितने मेमोरी एलोकेशन लिए मैं बताऊं, इसने आपके जो इंटीजर आपने दिया टू डायमेंशनल उसमें टू टू मतलब दो रो और हर रो में दो कॉलम बना के रख दिए। इसने मेमोरी पहले ही एलोकेट कर दी है। अब इसमें आप वैल्यू रखो या ना रखो, लेकिन कितनी मेमोरी एलोकेट हो गई है, चार इंटीजर को स्टोर करने के लिए। ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूं, अगर मैं इसमें वैल्यू स्टोर करता हूं, फॉर एग्जांपल मैं स्टोर करता हूं ए आर आर और इसमें स्टोर करता हूं जीरो और जीरो। तो मैंने क्या किया, पहले रो के पहले कॉलम में मैंने वैल्यू एक असाइन कर देता हूं, मैंने असाइन कर दी सिक्स। अब मैंने असाइन सिक्स कर दी है तो ये कोड जब चलेगा तो क्या होगा, सिंपल सी बात है, जीरो कॉमा जीरो में जाएगा और यहाँ पे सिक्स वैल्यू को क्या कर देगा, स्टोर कर, इस जगह सिक्स वैल्यू को ये स्टोर कर देगा, जिसको मैं आपको ये रेड कलर से दिखा देता। अभी मैंने देखो ना वन इसमें, इसमें और बाकी तीन में कोई वैल्यू स्टोर नहीं की है, लेकिन अगर मैं मेमोरी को रीड करूं, मेमोरी से कि भाई इसमें क्या पड़ा है, तो आपको दिखाता हूं। मैं करता हूं एस वाई एस ओ और यहाँ पे मैं रीड करता हूं ए आर आर और वैल्यू रीड करता हूं पहले रो का दूसरा कॉलम यानी जीरो और वन। अगर मैं इसको रन करूं तो आप देखना आउटपुट में आपको मिलेगा, क्या मिलेगा, जीरो, क्योंकि ये ए आर आर के पहले रो के दूसरे कॉलम में, यानी कि चूंकि यहाँ मेमोरी एलोकेट है, जिसको मैं आपको ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं, इसे मेमोरी एलोकेट है, कुछ पड़ा नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट उसमें क्या पड़ा होगा, इंटीजर वैल्यू पड़ी है, लेकिन ये मेमोरी वहां पे एग्जिस्ट करती है, इसलिए आपको यहाँ पे वैल्यू दे रहा।
ठीक है? तो आप इसमें देख रहे हो कि हर रो में, हर रो में कॉलम, हर रो में सेम नंबर ऑफ़ कॉलम आपका बनाएगा। अगर आपने ये क्या, दो रो है तो हर रो में दो कॉलम बनेंगे, तो टोटल चार मेमोरी होगी, आप यूज़ करो या ना करो। तो आपकी मेमोरी अगर आपने यूज़ नहीं की तो इस कंडीशन में देखो, मैंने पहले रो पहले कॉलम में वैल्यू सिक्स रखी है, तो बाकी की जो वैल्यू है, बाकी के जो तीन मेरे मेमोरी एलोकेशन है वो वेस्ट जा रहा है, उसमें कोई उसका यूज़ नहीं, लेकिन मेमोरी ऑक्यूपाई कर रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि एक दूसरे तरीके से मैं एरे को कैसे डिक्लेयर कर सकता हूँ। मैंने एरे को ऐसे किया कि मैं फिर से बनाऊँगा ऐसे और इसका नाम रखता हूँ A R R A R R A Y N, एक नया बना लेता हूँ। अब देखो इसमें क्या करते हैं, करली ब्रैकेट लगाओ, करली ब्रैकेट लगाना है ये। अब इसके अंदर देखो मैं वैल्यू कैसे रखूँगा, तो Jagged Array का जो कॉन्सेप्ट वैल्यू कैसे रखूँगा ध्यान से देखना, इसमें वैल्यू कैसे रखूँगा, आप एक करली ब्रैकेट लगाओ। जैसे ही आप ये करली ब्रैकेट लगाते हो इसका मतलब आपने एक रो बना दी, ये पहली रो हो गई, और मैं कॉमा करके अगर ऐसे करूँगा तो ये बन गई दूसरी। तो जितनी रो बनानी है उतने आपको करली ब्रैकेट लगानी है, ठीक है। तो अगर मैं ये एरे बनाऊँ तो कितनी रो बन चुकी है, दो। अब आपकी हर रो में आप कितने कॉलम बनाना चाहते हो वो आप फ्लेक्सिबल हो। मैंने किया यहाँ पे फोर, पहली रो में कितने कॉलम बने, फोर, मतलब केवल एक जिसमें फोर स्टोर हो गया। अगले में मैं क्या करूँगा ध्यान से देखना, यहाँ पे मैंने किया सिक्स कॉमा सेवन। अब ध्यान से समझिए कि ये स्ट्रक्चर कैसे काम करेगा। अगर मैं स्ट्रक्चर का एग्जांपल लूँ तो मैं कॉपी करता हूँ और मैं आपको आपको ये स्ट्रक्चर दिखाता हूँ कि यहाँ पे ये स्ट्रक्चर जब बनेगा तो ये मेमोरी को कैसे एलोकेट करेगा और इसका क्या बेनिफिट है। ध्यान से देखना, बेनिफिट ये है कि जब ये मेमोरी एलोकेट करेगा तो एआरआर का जो एलोकेशन होगा वो बनाएगा, पहले इसमें देख रहा है पहली रो है, तो पहली रो आपकी फोर है, तो देखो ये पहली रो एलोकेट करेगा और पहली रो में एक ही कॉलम बनेगा। क्या बनेगा, एक कॉलम, चूँकि जो चार स्टोर करना है। ये पहली रो बनाई, इसको ये दे देगा जीरो, इसको दे देगा जीरो, और यहाँ पे इसका कॉलम भी क्या है, ये जीरो, और इसमें भाई साहब स्टोर हो जाएगा फोर, ये स्टोर हो। अगली बार अगला इसको जब कोड देखा इसने पहली रो इस बनाएगा, इसके बाद बनाएगा अगली रो। अगली रो जब बनाएगा तो उसने देखा अगली रो में सिक्स कॉमा सेवन, यानी कि इसमें रो बनेगी लेकिन इसमें कॉलम बनेंगे दो। तो हर रो में कितने कॉलम बनेंगे ये इंडिविजुअली डिसाइड होता है। जबकि जो मैंने पहला तरीका बताया उसमें ये जो टू कॉमा टू है इसमें उसी समय रो बनेंगे और हर रो में कॉलम भी क्या बनेंगे, सेम बनेंगे, भले आप यूज करो ना करो। इसमें क्या हो रहा है, जितनी रो बनाओगे आप अपना कंट्रोल कर सकते हो उसमें कितने कॉलम बनेंगे। अब देखो ये मेरी दूसरी रो बनी तो मैं इसको यहाँ पे बोल दिया ये मेरी सेकंड रो यानी फर्स्ट इंडेक्स, और यहाँ पे ये जीरो और वन कॉमा जीरो सिक्स अगर मैं स्टोर करना कहां हो जाएगा, यहाँ स्टोर हो जाएगा, और सेवन कहां स्टोर हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा। इसका मतलब ये वाली जो पोजी, ये वाली जो लोकेशन है मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं, ये वाली जो पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये वाला जो पार्ट है, ये जो मेमोरी का ये है, यहाँ पे कोई ब्लॉक नहीं बना। इसमें टोटल ब्लॉक कितने बने, इसमें ब्लॉक बने एक दो तीन, क्योंकि मैंने तीन वैल्यू स्टोर की है। लेकिन अगर मैं इसको ऊपर वाले concept normal two dimension array के कॉन्सेप्ट से करता तो भले मुझे तीन स्टोर करनी है, लेकिन वैल्यू आपकी मेमोरी कितनी एलोकेट करता है, चार।
अब इसको फ़ायदा भी दिखाता हूँ आपको कि वाकई यहाँ पे क्या ज़ीरो ज़ीरो बना होगा मेमोरी, वन ज़ीरो बना होगा, वन वन बना होगा, क्या ज़ीरो वन नाम की कोई मेमोरी बनी है? तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे एसओपी करूँ और क्या एक्सेस करूँ, वो लोकेशन जो मैंने पहले बनाई नहीं है, मतलब ज़ीरो रो का फ़र्स्ट कॉलम, ज़ीरो का फ़र्स्ट कॉलम देखो यहाँ पे कहीं मेमोरी बनी है? नहीं। यहाँ पे ऊपर वाले में तो बनी है और उसमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू स्टोर है। नीचे वाले को मैं रन करूँगा तो देखना क्या होगा। आपको करते हैं यहाँ पे, इसके लिए पहले तो ये ए आर आर है, ए आर आर एरे कर। अब देखो यहाँ पे भी मैंने कोई वैल्यू स्टोर नहीं की ज़ीरो उसमें, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो में सिक्स स्टोर किए, ज़ीरो वन में कुछ नहीं की, तो उसने मुझे डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या दी, ज़ीरो, जो कि उसमें डिफ़ॉल्ट पड़ी है, मेमोरी तो थी। यहाँ पे पहले रो में फोर है और पहले रो के दूसरे कॉलम में कुछ है ही नहीं, तो अगर मैं ज़ीरो वन करता हूँ तो ध्यान से देखना क्या प्रिंट होगा। इसने मेरे लिए प्रिंट किया क्या, index one out of bound for length. इसका मतलब पहली रो में दूसरा कॉलम या इंडेक्स है ही नहीं। अगर मैं यहाँ पे वन कॉमा वन कर दूँ तो वन कॉमा वन का मतलब क्या, दूसरी रो का दूसरा कॉलम यानी सेवन। देखो ये सेवन प्रिंट कर दो, इसका मतलब क्या हो रहा है, इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं जैग्ड एरे। तो जैग्ड एरे में आपका क्या होता है, जैग्ड आपके में एरे में आपकी मेमोरी का क्या होता है, सेव होता है, आपकी ऑप्टिमाइज्ड है, जितनी आपको जरूरत है आप उतना ही क्या करते हो, इस्तेमाल करते हो। ये आपका जैग्ड एरे का फायदा, ठीक है। अगर आपको स्टिल स्टिल कोई डाउट है तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट में डाल सकते हैं, और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.